आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
So question में पूछा जा रहा है the causative agent of a potato spindle tuber disease is composed of. देखिए यहाँ पर पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज की बात करी जा रही है तो उसमें कुछ इस प्रकार का होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारे किसकी फोटो है, ये हमारे नॉर्मल पोटैटो की है, ठीक है। ये है नॉर्मल पोटैटो, तो ये हमें पता है आलू ऐसा ही दिखता है। पर जब यहाँ पर हमारा ये कॉजेटिव एजेंट जो आएगा, यानी कि ये जब हमारा पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज हो जाता है तो ये ऐसे स्पिंडल क्या होता है, स्पिंडल हमारा ऐसे होता है, ठीक है। स्पिंडल ऐसा होता है जैसे कि आपका क्या होता है, जो गिल्ली डंडा होता है तो गिल्ली जो होती है वो स्पिंडल शेप होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है ये एक स्पिंडल शेप एक फॉर्मेशन बन चुकी है हमारे इस किसकी, हमारे इस पोटैटो की। पोटैटो पैसे पहले कैसा था, ये गोल था, अब क्या हो गया है, ये स्पिंडल शेप हो गया है। तो यहाँ पर इस डिजीज को कौन कॉज करता है, तो ये करता है एक वायरॉयड, ठीक है, वायरॉयड कॉज करता है ये डिजीज। और अगर मैं देखूं ये कैसे होता है, वायरॉयड होता क्या है, वायरॉयड होता है ओनली आरएनए पार्टिकल्स, ठीक है, यानी कि ये हमारे वायरस से भी स्मॉल होते हैं, स्मॉलर देन वायरस। इनके पास कोई भी प्रोटीन कोट नहीं होता है, ठीक है। हमें पता है वायरस क्या होता है, न्यूक्लियोप्रोटीन पार्टिकल्स, एक न्यूक्लियर, एक इनके पास न्यूक्लियर मटेरियल है, डीएनए या आरएनए, और उसके बाहर क्या होता है, उसके बाहर होता है प्रोटीन कोट। पर यहाँ पर क्या है, प्रोटीन कोट ही नहीं है। और इनका अगर हम देखें आरएनए, ये होता है सिंगल स्टैंडर्ड, ये होता है सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए प्लस ये क्या होता है, ये हमारा लगभग 300 न्यूक्लियोटाइड से बना हुआ होता है। तो आप देख सकते हैं कि ये कितना लो मॉलिक्यूलर वेट वाला ऑर्गेनिज्म होगा, या फिर इसे हम कहें कि ये इन्फेक्शियस आरएनए पार्टिकल होंगे। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या हुआ, आंसर हो जाएगा हमारा वायरॉयड या फिर ओनली आरएनए। सिर्फ आरएनए ही क्योंकि वायरॉयड बनाता है तो ओनली आरएनए भी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।